असलाम अलेकूम वीवर्स क्या हाल साल है आपका मैं आज आपको आलू पकोड़ा बनाने की बहुत ही इजी रेसिपी बताऊंगी बहुत ही असान है आप इसको अपने घर में ट्राइ करें और मज़े मज़े के आलू के पकोड़े खाएं इसके लिए हमें चाहिए तीन से चार अलू नार्मल साइज के रेड मिर्च चाहिए नमक चाहिए पिसा हुआ साबत धनिया चाहिए ग्रीन धनिया चाहिए जिसको हमने चौप किया हुए बरीक बरीक सा बेसन चाहिए और पानी चाहिए और फ्राइए करने के लिए ओल सबसे पहले आप बेशन लें, एक बाउल में इसको डालें, एक प्याली बेशन है वन टी स्पून इसमें आप एड़ करें रेड मिर्च या हस्पेस दरूरत आप एक टी स्पून नमक और एक ही टी स्पून पिसा हुआ साबत धनिया इसमें हम शामिल करेंगे कटा हुआ जो हमने ग्रीन धनिया रखा वो पानी एड़ करेंगे इसमें और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इस मिक्स्चर को हमने पतला बनाना है ज्यादा इसको हमने ठीक नी बनाना बहुती एजी रेसिपी है ये आप अपने घर में ट्राइड करें और मज़े मज़े से इंजॉय करें इसको खाकर इस मटेरियल को अच्छी तरह मिक्स कर लें और अब हम इसमें आलू जो है वो काटके डालेंगे आलू जो है हमने गोल शेप में काटने हैं बारीक बारीक और ऐसे गोल शेप में ये देखें ऐसे गोल शेप में हमने आलू काटने हैं यह बहुत ही मज़ेकी रेसिपी है बच्चों को बहुत पसांद आएगी अब इसको अपने घर पे ट्राइ करें पार्क ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी वीडियो को लाइक करें कुमेंट्स करें और अपनी राय से हमें अगाह करें आएल हमने गरम कर दिया अब हम इसमें आलू के जो हमने पीसिस काटे हुए है कत्रे काटे हुए वो डालेंगे हमारी जबरदस से आलू को कोडा रेडी हो जाएगे करें अब बहुत ही मज़ेकी रेसिपी है आप इसको अपने घुम में ट्राइक करें बच्छों को बना के दें बच्छे बहुत शौक से खाएंगे हमारे पास्ट्यू चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कुमेंट्स करें और अपनी राय से हमें आगाह कर आलू पकोड़ा जो है वो रेडी हो चुके हैं अब हम इनको सर्फ करेंगे आप टी टाइम में इसको यूज कर सकते हैं शाम के वक्चों को बना के दोए और मज़े मज़े से ये आलू पकोड़ा जो है इनको इन्जॉय करें अब लेवीवर्स हमारे जबरदस से आलू पको पी है आप इसको अपने घर में ट्राइ करें हमारे चैनल पाक ट्यूब को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और कुमेंट्स करें और अपनी राय से हमें आगाह करें शुक्रिया